नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Crop Advisor में। आज की जो वीडियो मैं लेके आया हूँ आपके लिए वो है गेहूं की फसल में पीलापन जो अभी आ रहा है, पीलापन, फसल ग्रोथ नहीं कर रही है, उसी के बारे में मैं आपके सामने ये वीडियो लेके आया हूँ। तो ये पीलापन दो तीन कारणों से हो सकता है। पहला कारण है कि गेहूं की फसल में निमेटोड्स के कारण भी हो सकता है, या फिर पोषक तत्वों की कमी के कारण हो सकता है, या कोई फंगस का रोग भी हो सकता है। तो सबसे पहले हम निमेटोड को देख लेते हैं कि निमेटोड किस कारण से और क्या इसका समाधान है और इसके लक्षण क्या हैं। निमेटोड जो है, इसके लक्षण जो फसल में दिखाई देते हैं वो है कि पूरी फील्ड में छोटे-छोटे टुकड़ों में ये दिखाई देता है, जिनके छोटे-छोटे टुकड़ों में फसल में पीलापन दिखाई देगा। उस पीलेपन टुक के टुकड़े में हम जाके उस पौधे को उखाड़ेंगे, एक पौधे को उखाड़ेंगे तो उसके जड़ में गांठें पाई जाएंगी, क्योंकि निमेटोड पौधे की जड़ में जाके उस जड़ में घाव बना देता है। जैसे वो रस चूसता है तो उससे घाव बन जाता है, जहाँ यहाँ पे एक घाव बनता है वहाँ पे एक गांठ बन जाती है। इसी प्रकार पूरी जड़ में, पौधे की जड़ में गांठें ही गांठें हो जाती है। तो इसी के समाधान के लिए हमें क्या करना है, समाधान इसका क्या हो सकता है कि सबसे पहले हमें कार्बोफ्यूरॉन फोर जी के नाम से आता है, पाँच किलो पर बीघे के हिसाब से हमें यूर बीस लगभग बीस किलो यूरिया के साथ मिलाकर छिड़काव करना है और ऊपर से पानी लगा देना है। पाँच सात दिनों में गेहूं की फसल बढ़िया लहलहाने लगेगी और निमेटोड का समाधान हो जाएगा। फिर दूसरी चीज़ है पोषक तत्वों की कमी। तो जनवरी में जो बरसात हुई थी वो काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। बरसात तो बहुत बढ़िया हुई थी, लेकिन ये जो रेतीली भूमि है वो तो उसको ऑब्जर्व कर गई, उसके लिए तो ये अमृत थी। जो बरानी क्षेत्र है उसके लिए बहुत ही बढ़िया है, लेकिन जो हमारा घग्गर का क्षेत्र है जहाँ पे चीकनी मृदा पाई जाती है, चीकनी मृदा पाई जाती है, यहाँ पर दोमट मृदा पाई जाती है, उसके लिए ये एक ज़्यादा बरसात दुष्परिणाम लेके आती है। तो उसी की वजह से, ज़्यादा बरसात होने की वजह से वहाँ पानी ज़्यादा ठहराव के कारण भी उसमें पीलापन आया है। तो ज़्यादा पानी रुकने की वजह से, ऑक्सीजन की कमी हो जाने की वजह से जड़ है जो पोषक तत्व नहीं ले पाती है, इसकी वजह से भी फसल में पीलापन आ चुक आ, आ गया है।
तो इसके समाधान के लिए हमें क्या करना चाहिए? इसके सबसे पहले तो हमें यूरिया, जैसे 20 किलो यूरिया पर बीघा के हिसाब से दो के जी सल्फ़र उसमें मिक्स कर लेनी है और उसमें फील्ड में पर बीघा के हिसाब से छिड़काव कर देना है। ऊपर से क्या करना है कि ऊपर से सिक्स एलिमेंट जो आते हैं, जैसे टीस्टन्स कंपनी का माइक्रोफूड आता है या फिर माइक्रोफूड आता है, उसके साथ चिलेटेड जिंक साठ से सत्तर ग्राम पर बीघा के हिसाब से चिलेटेड जिंक उसमें मिला लेनी है और उसकी उस फसल पर फोलियर स्प्रे कर देनी है। इसके अलावा नीचे सल्फ़र और यूरिया दे देनी है, ऊपर इसके फोलियर स्प्रे कर देना जिससे कि पोषक तत्वों की कमी को पूरा किया जा सके। इसके अलावा फंगस के रोग भी फसल में आ जाते हैं, जैसे अट्ठाईस इक्यावन कनक है तो उसमें फंगस येलो रस्ट का प्रभाव भी देखने को मिलता है, क्योंकि ज़्यादा बरसात होने की वजह से भी येलो रस्ट आ जाता है। तो छोटी फसल में भी ये शुरू से इन्फेक्टेड इफेक्ट डालना स्टार्ट कर देता है। या जैसे इस बार बरसात ज़्यादा हुई है तो चिकनी मृदा में बहुत ज़्यादा दोमट और चिकनी मृदा में ये बहुत ज़्यादा प्रभाव डालती है, क्योंकि तीन चार पाँच सात दिन दस दिन तो ये पानी सूखता ही नहीं, उसमें भराव रहता है, जिसकी वजह से जो पोषक तत्व लीच हो जाते हैं। ज़्यादा पानी भराव के कारण जड़ गलने लगती है, फंगस की वजह से जड़ गलने लगती है। तो इसमें हमें क्या करना है कि नीचे तो हमें कम से कम जो है थायोफेनेट मिथाइल आता है, जो थायोफेनेट मिथाइल सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी, ये 330 ग्राम पर बीघे के हिसाब से हम यूरिया के साथ भी लगभग 15 से 20 किलो यूरिया के साथ मिक्स करके पर बीघा के हिसाब से इसका छिड़काव करें। और क्योंकि पानी तो वहाँ सूखता ही नहीं है चिकनी मृदा में, तो उसको हम दे सकते हैं, जिससे कि जड़ जो जड़ जड़ गलन आया हुआ है वो सही हो सके। इसके अलावा पोषक तत्व नीचे पानी की वजह से लीच हो गए हैं और ऊपर हमें फोलियर स्प्रे करनी है। तो पोषक तत्वों की जैसे सिक्स एलिमेंट है प्लस चिलेटेड जिंक साठ से सत्तर ग्राम हमें यूज़ करनी है और ऊपर इसके फोलियर स्प्रे कर देनी है। नीचे हमने नीचे हमने फंगीसाइड थायोफेनेट मिथाइल दे दिया, जहाँ सी एम पचहत्तर भी यूज़ कर सकते हैं कर सकते हैं। कार्बन प्लस मैंकोजेब जो सी एम पचहत्तर के नाम से जाना जाता है, इसकी इसको भी हम यूरिया के साथ मिला के पर बीघा के हिसाब से 330 ग्राम डाल सकते हैं। या फिर कैप्टान प्लस कैप्टान प्लस टेबुकोनाजोल आता है, जैसे शमीर के नाम से अदामा कंपनी के आता है, वो भी डाल सकते हैं। इसके अलावा इसके अलावा अकेला कार्बन जो पर्ल के नाम से सल्फर मिलकर आता है, वो भी डाल सकते हैं, जिससे क्या है कि जड़ गलन रोग है उसको कंट्रोल किया जा सके, नियंत्रित किया जा सके। तो किसान भाइयों, अगर आपको किसी और टॉपिक पे, किसी और क्रॉप पे आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।